हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल इअब बी इंग्लिश फ्रम बिगनिग फ्रेंट्स आज हम देखने जा रहें क्या नरेशन की सिरीज का अगला भाग जहां पर हमें यह समझना होगा कि इन्वर्टेट कॉमा यानि रिपोर्टेड स्पीश में अगर मस्ट का यूज किय है तो उसे हम इन्डारेक्ट स्पीश में कैसे बदलें फ्रेंट्स वीडियो को अंधर तक वाच कीजेगा ताकि आपको सारी बातें आसानी से समझ में आ जाएं फ्रेंट्स यहां पर माईंड कीजिए कि यहां पर मस्ट का यूज किया गया है लेकिन इस मस्ट से हमारे जो लेतिक करतब भी होते हैं या फिर जो हमारी responsibilities यानि जिम्मेदारियां होती हैं उनका बोद हो रहा है तो अगर inverted कॉमा के अंदर I must से हमारी करतब या फिर हमारी जिम्मेदारियों का बोद हो तो ऐसी condition में इस must को हम नहीं बदलते हमें must को as it is copy करना होता है तो फ्रेंट्स कुछ example मैंने आपके सामने लिखते रखा है इसको ध्यांस देखिएगा और समझते जाएगा तेकि मैंने लिखा है क्या पहला example कि he said we must love our country हमें अपने देश से प्यार करना चाहिए तो यह हमारे क्या हो गया यह करतब यह करना था सैट को भी हम लोग क्या करेंगे यहां पर copy करेंगे क्योंकि object नहों तो हम सैट को टोल में नहीं बदलते तो फिलाने हां पर देखिएगा क्या लिखा मैंने ही फिर क्या लिखा है सैट और inverted कॉमा को तोड़ने के लिए मुझे क्या लगाना होगा बागी सारी चीज तो आप ध्यान से देखिए यह थी हमारी क्या direct speech और यह हमारी क्या हो गई indirect speech तो sentence हमारा क्या बना है indirect में he said that we must love our country दोसरा example आपके सामने लिखा हूँ है she said we must obey our parents तो हमें क्या करना होगा पहले reporting subject को copy करना है फिर क्या लिखना हमें यहाँ पर sad लिखना है इस inverted कॉमा को तोड़ने के लिए में क्या लगाना होगा that फिर से सारे चीज़ों को हमें यहाँ पर copy कर देना है तो क्या लिखना होगा मुझे यहाँ पर we must obey our parents प-a-r-e-n T.S. एक example और आपके सामने लिखा है क्या लिखा मैंने कि my teacher said we must respect our elders अगर यहाँ पर sad के बाद होता कि my teacher said to me तो उस condition में इसको टोल कर देता बड़े यहाँ पर एक्चुली बोल रहा है क्या teacher जी कि we must respect our elders हमें अपने बड़ों का सम्मान आवश्य करना चाहिए तो ऐसी condition में हमारा जो reporting subject है वो कौन है my teacher तो इसको आप copy कर लीजे फिर क्या लिखना पड़ेगा मुझे यहाँ पर sad invited कॉमा को तोड़ने के लिए मैंने क्या लिखा यहाँ पर that और बाकी सारी चीज़े फिर से मुझे यहाँ पर copy करनी है we must respect our ESPCT our elders E-L-D-E-R-S तो आप ध्यान से नातिक करतव या फिर जिम्मेदारियों का बहुत हो तो हमें must को चपचप copy करना होता है इसमें कोई बदलाव नहीं करते लेकिन अगर must से present या future की बात की गरी हो यानि must का यूज present या future को बताने के लिए किया जारा हो तो ऐसे condition में must को हमें बदलना होता है अब इसमें कैस से बदलेंगे उसमें कुछ examper हम देखने जा रहे हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहीएगा तो क्या इससे हम नैतिक करतब या जिम्मदारी की बात कर रहे हैं नहीं कर रहे है न तो ऐसी condition में हमें must को according to situation has to have to had to या फिर will have to में बदल देना होगा तो द्यान से देखिए कि अगर हमारी reporting speech past में है तो इस must को हमें had to में बदलना होगा लेकिन अगर reporting speech present में होगी तो must को हमें has to or have to make बदल देना होगा इसको मैं करके बता रहा हूं द्यान से देखिए तो यह थी हमारी क्या direct speech अब मैं इसको indirect करने जानों देखिएगा क्या लिखा मैंने he said that इस I का मतलब किसे हो गया he say तुम मुझे आपर क्या लिखना होगा ही और मस्ट को मुझे किस में बदल देना होगा had to में बदल देना होगा और उसकी बात क्या लिखना है go तो हमारा sentence क्या बनेगा he said that he had to go एक दूसरा example आपके सामने लिखा है मैंने क्या she says to me I must buy a new car और य इसे condition में दिखी क्या करने जा रहा हूँ मैं c लिखा मैंने उसके बाद ही क्या हो जाएगा tells हो जाएगा क्योंकि हमें यहाँ पर हमें reporting object मिल रहा है a new car तो उपर वाला जो statement था यह हमारा क्या कहलाया डायेक स्पीच और यह हमारी क्या कहलाएगी indirect speech कहलाएगी तो फ्रेंड्स आसा करता हूँ कि आपको सारी बातें आसानी से समझ में आ गई होगी तो प्रैक्टिस करते रहे हैं मिलते फ़र आप से अगले वीडियो में see you next video till then bye bye